दोस्तों, चाइना, भारत और जापान दोनों देशों के लिए ही कॉमन एनिमी है। एक तरफ जहां पे चाइना का मंसूबा भारत को लेकर हिमालयन बॉर्डर में सही नहीं है और चाइना लगातार हिमालयन बॉर्डर में भारत के जमीन को हड़पने का प्रयास कर रहा है, तो वहीं पे दूसरी तरफ ईस्ट चाइना सी या फिर कहे तो योलो सी में जापान और चाइना के बीच में भी ऐसा ही डिस्प्यूट है और जापान के आइलैंडों के ऊपर भी चाइना का नजर है और एक तरीके से चाइना की तरफ से जापान के आइलैंडों के ऊपर भी दावा किया जाता है। दोस्तों, अब तक चाइना को काउंटर करने के लिए भारत और जापान जैसे देश दोनों ही अपने अपने हिसाब से काम कर रहा था, पर दोनों देशों के द्वारा बीते कुछ सालों में कई तरीके के मल्टीलैटरल और बायलैटरल फॉर्म में एकत्रित होकर काम करना शुरू किया गया है। और दोस्तों, अब बताया जा रहा है कि दोनों देश डिफेंस सेक्टर में एक साथ मिलकर इस तरीके से काम करने का इरादा जताया है जो आने वाले समय में चाइना को काउंटर करने में और आसानी लाएगा। दोस्तों, रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि भारत और जापान चाइना के थ्रेट को देखते हुए इस तरीके से आगे बढ़ रहा है कि दोनों देशों के महत्वपूर्ण डिफेंस इक्विपमेंट अब एक ही तर्ज पर डेवलप्ड होगा। और दोस्तों, बताया जा रहा है कि जापान अब भारत के डिफेंस सेक्टर के डेवलपमेंट में भी मदद करने के लिए आगे आया है और भारत के जो AMCA fighter aircraft और सबमरीनों में इस्तेमाल होने वाले बैटरीज है उसके डेवलपमेंट में जापान की तरफ से भारत को महत्वपूर्ण मदद किया जाएगा। दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि जापान भारत को AMCA project और सबमरीन के बैटरीज में किस तरीके के मदद के लिए तैयार हुआ है और इससे किस तरीके से चाइना को काउंटर करना दोनों देशों के लिए और आसान हो जाएगा। तो डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। दोस्तों, रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि बीते दो दिनों से इंडिया और जापान के जो डिफेंस इंडस्ट्री है उनके द्वारा एकत्रित रूप में किस तरीके से काम को आगे बढ़ाया जाए या फिर कहे तो किस तरीके से एकत्रित रूप में डिफेंस प्रोजेक्टों के रिसर्च एंड डेवलपमेंट के काम में एक दूसरे का मदद किया जा सके उसे लेकर चर्चा किया जा रहा था। और दोस्तों, अब बताया जा रहा है कि दोनों देशों के डिफेंस इंडस्ट्री अब एक साथ मिलिट्री इक्विपमेंट और टेक्नोलॉजी में कोऑपरेट करने को लेकर तैयार हो चुका है। दोस्तों, रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि दोनों देशों के जो डिफेंस मिनिस्ट्री है, मतलब भारत के मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस और जापान के मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के तरफ से कई तरीके के प्रोजेक्टों में कोऑपरेट करने को लेकर हामी भी भरा गया है। रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि मंगलवार के दिन इंडिया और जापान के डिफेंस इंडस्ट्रियों के द्वारा एक, एक डायलॉग को आयोजित किया गया था। इस डायलॉग में जहां पे दोनों देशों के महत्वपूर्ण डिफेंस इंडस्ट्रियों के तरफ से भूमिका निभाया गया, तो वहीं पे इस डायलॉग का समर्थन असल में department of defence and acquisition technology logistic agency के तरफ से किया गया, तो वहीं पे जापान के मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस और इंटरनेशनल सिक्योरिटी इंस्टीट्यूशनल काउंसिल के तरफ से भी समर्थन दिया गया है। बताया जा रहा है कि जापान के तरफ से भारत के जो Make in India initiative है उसका इस्तेमाल करने का इरादा जताया गया है और Japan make in India initiative के अंतर्गत अपना हाथ बटाते हुए भारत में इक्विपमेंट और टेक्नोलॉजीज को तैयार करना चाहता है ताकि ये केवल मात्र दोनों देशों के लोगों के लिए ही मददगार ना हो बल्कि पूरा दुनिया के लिए मददगार हो सके।
इवन दोस्तों, रिपोर्ट में यह भी बताया जा रहा है कि जिन प्रोजेक्टों में दोनों देश एकत्रित रूप में काम करना चाहता है, उनमें नेवल वेसल से शुरू करके Submarine AMCA जैसे प्रोजेक्ट के प्लेटफॉर्म और उसके पार्ट्स, कंपोनेंट्स, मटेरियल और कई तरीके के अन्य प्लेटफॉर्म्स भी शामिल है। हालाँकि भारत की तरफ़ से भी जापान को जहाजों को निर्माण करने को लेके काम करने का ऑफ़र किया गया है, जबकि दूसरी तरफ़ बताया जा रहा है कि जापान की तरफ़ से भारत को जो सबसे बड़ा ऑफ़र किया गया है वो है लिथियम आयन बैटरीज को डेवलप करने का। अब दोस्तों, यहाँ पे आपके जानकारी के लिए बता दूँ कि लिथियम आयन बैटरीज असल में सबमरीनों में इस्तेमाल होने वाले नेक्स्ट जनरेशन के बैटरीज है। फ़िलहाल अगर देखा जाए तो दुनिया में काफ़ी गिने चुने ऐसे देश है जो डीजल इलेक्ट्रिक कन्वेंशनल सबमरीनों में लिथियम आयन बैटरीज का इस्तेमाल करता है, जिनमें जापान सबसे पहला है, जबकि साउथ कोरिया की तरफ़ से भी लिथियम आयन बैटरीज को अपने सबमरीनों में इस्तेमाल करना शुरू किया गया है। हालाँकि दोस्तों, ट्रेडिशनली अगर देखा जाए तो डीजल इलेक्ट्रिक सबमरीनों में लेड एसिड बैटरीज का इस्तेमाल किया जाता है, जो वज़न में काफ़ी भारी और काफ़ी अधिक मेंटेनेंस का भी इसका आवश्यकता होता है और काफ़ी कम पावर ये स्टोर कर सकता है। पर lithium ion batteries lead acid battery के मुकाबले में वज़न में हल्का और कम से कम जगह में स्टोर हो सकता है और अधिक पावर स्टोर कर सकता है। दूसरी तरफ़ दोस्तों देखा जाए तो ये जो बैटरी है ये कम हीट जनरेट करता है, जो एक तरीके से Submarine के हीट सिग्नेचर को छुपाने में भी मददगार है। हालाँकि दोस्तों लिथियम आयन बैटरीज का इस्तेमाल Submarine को लंबे समय तक पानी के नीचे रहने में भी मदद करता है और दूसरी तरफ़ देखा जाए तो इस तरीके के बैटरी के वजह से Submarine को काफ़ी कम समय मेंटेनेंस से भी गुजरना पड़ता है। आपके जानकारी के लिए यहाँ पे बता दूँ कि इंडियन नेवी जो प्रोजेक्ट 75 आई को आगे बढ़ाना चाहता है, उसमें लिथियम आयन बैटरीज को इस्तेमाल करना चाहता है और इंडिया अपना खुद का भी लिथियम आयन बैटरीज के डेवलपमेंट करके इसे अपने एग्जिस्टिंग सबमरीनों में इस्तेमाल करने के साथ साथ भविष्य में जो indigenous सबमरीनों का निर्माण इंडिया करना चाहता है, उसमें भी ऐसे बैटरीज का इस्तेमाल करना चाहता है। और इस तरीके के बैटरी के डेवलपमेंट में अगर जापान की तरफ़ से भारत को मदद किया जाता है तो ऑब्वियसली ये भारत के रास्ते को और आसान बनाएगा और भारत के जो आने वाले समय में बारह डीजल इलेक्ट्रिक Submarine indigenous तरीके से बनाने का इरादा है, उसे भी आसान किया जा सकेगा। दूसरी तरफ़ दोस्तों AMCA Project में भी जापान की तरफ़ से भारत को मदद करने का बात कहा जा रहा है। यहाँ पे AMCA एयरक्राफ्ट के बारे में आप सब लोगों को बताने का आवश्यकता नहीं है कि ये किस तरीके से भारत का पहला स्टेल्थ एयरक्राफ्ट के रूप में तैयार हो रहा है। इन एयरक्राफ्टों को हालाँकि फिफ्थ जनरेशन का एयरक्राफ्ट कहा जा रहा है, लेकिन इन एयरक्राफ्टों को कई बार फिफ्थ जनरेशन के एयरक्राफ्ट सिक्स जनरेशन टेक्नोलॉजी के तहत भी डिस्क्राइब किया जा चुका है, जिस वजह से इसे कई कई जगहों में 5.5 जनरेशन के एयरक्राफ्ट का भी दर्जा दिया जा रहा है। फ़िलहाल दोस्तों, भारत की तरफ़ से इन एयरक्राफ्टों के जो मेटल ब्लॉकहेड है, उसके स्टील कटिंग को अंजाम दिया जा चुका है। मतलब एक तरीके से एयरक्राफ्टों के प्रोटोटाइपों के ऊपर काम शुरू किया जा रहा है। आने वाले समय में मतलब आने वाले दो से तीन सालों के अंदर भारत इन एयरक्राफ्टों को रोल आउट भी करना चाहता है और इस दशक के अंत तक भारत इन एयरक्राफ्टों को अपने बेड़े में शामिल भी करना चाहता है। रिपोर्ट के मुताबिक इसे टोटल दो वेरिएंटों में बनाया जाएगा, जिनमें सबसे पहला है वेरिएंट मार्क वन वेरिएंट होगा जो काफी हद तक सिंपल होगा, जबकि मार्क टू वेरिएंट इससे भी अधिक ताकतवर और कॉम्प्लिकेटेड एयरक्राफ्ट होगा, जिसे आप सिक्स जनरेशन के एयरक्राफ्ट का भी दर्जा दे सकेंगे। अब दोस्तों सवाल ये है कि जापान AMCA Project में किस तरीके से मदद कर सकता है। दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को जान लेना चाहिए कि जापान की तरफ से भी एक स्टेल्थ एयरक्राफ्ट का डेवलपमेंट किया जा चुका है, जिसे जापान में मित्सुबिशी एक्स टू कहा जाता है। और दोस्तों आपको जान के हैरानी होगा कि जापान की तरफ से एयरक्राफ्ट को सक्सेसफुली डेवलप करने के बाद केवल मात्र इसे प्रोटोटाइप के स्टेज तक ही सीमित रखा गया है, लेकिन इसका कभी प्रोडक्शन नहीं किया गया। एयरक्राफ्ट का फर्स्ट फ्लाइट साल 2016 में ही हो चुका था, जब पूरा दुनिया इस तरीके के एयरक्राफ्ट को डेवलप करने को लेकर स्ट्रगल कर रहा था। जापान की तरफ से असल में इस एयरक्राफ्ट के प्रोटोटाइप को सिक्स जनरेशन के एयरक्राफ्टों के डेवलपमेंट से पहले एज ए टेक्नोलॉजी डेमोन्स्ट्रेशन के रूप में ही बनाया गया था और जापान इसका टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके एक्स थ्री एयरक्राफ्ट या फिर कहे तो अपने सिक्स जनरेशन के एयरक्राफ्ट के प्रोजेक्ट को फिलहाल आगे बढ़ा रहा है। ऐसे में दोस्तों आप लोगों को अंदाजा लग गया होगा कि जापान फिलहाल एयरक्राफ्टों के डेवलपमेंट के मामले में काफी एक्सपीरियंस रखता है, खास करके स्टेल्थ एयरक्राफ्टों के मामले में। पर फिर भी जापान को अभी भी कई तरीके के टेक्नोलॉजी को हासिल करना जरूरी है, जिससे कि वो अपने सिक्स जनरेशन के एयरक्राफ्ट का डेवलपमेंट कर सके, जिनमें एयरक्राफ्टों के राडार से शुरू करके एयरक्राफ्टों के इंजन जैसे इक्विपमेंट शामिल है। ऐसे में दोस्तों माना जा रहा है कि जापान अपने एक्स टू एयरक्राफ्टों के एक्सपीरियंस को भारत के साथ शेयर करते हुए भारत के AMCA Project में मदद करने का काम कर सकता है, जो एक तरीके से भारत के AMCA एयरक्राफ्ट को और मजबूत बना सकेगा। हालांकि दोस्तों भारत और जापान के बीच में ये जो गठबंधन बन रहा है, ये अब चाइना का रातों का नींद हराम करेगा और चाइना का तिलमिलाहट का कारण भी इससे और बढ़ेगा। बेसिकली माना जा रहा है कि जापान और भारत चाइना के ही थ्रेट को देखते हुए एक दूसरे के इतना करीब आया है। दोस्तों जापान की तरफ से भारत को कई तरीके के अन्य सेक्टर में भी मदद किया जा रहा है, जिनमें अंडमान निकोबार जैसे आइलैंड को सैन्य ठिकाने के रूप में और मजबूत करने के प्रोजेक्ट से शुरू करके चाइना के साथ लगे हुए बॉर्डर के एरिया में रोड इंफ्रास्ट्रक्चर को बनाने के प्रोजेक्ट तक शामिल है। दूसरी तरफ दोस्तों ये चिंता का विषय चाइना के लिए इसीलिए है क्योंकि इससे चाइना का एक प्रतिद्वंदी देश या फिर कहे तो एक दुश्मन देश अगर मजबूत होता है तो दूसरे दुश्मन देश को भी मजबूत होने का मौका मिल जाएगा। सिंपली अगर यहाँ पे कहा जाए कि जापान के पास अगर कोई एक टेक्नोलॉजी आता है तो ऑब्वियसली वो टेक्नोलॉजी इस तरीके से भारत के पास भी आ जाएगा। और दोस्तों दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो चाइना के थ्रेट को देखते हुए खाली दोनों देश टेक्नोलॉजी को लेकर ही एक दूसरे के साथ काम करने को लेकर महत्व नहीं जताया, जब बल्कि दोनों देश इससे पहले भी एक दूसरे के साथ आ चुका है, जैसे कि क्वाड जैसे गठबंधन में दोनों देश एक दूसरे के साथ है और दोनों देशों के बीच में टू प्लस टू डायलॉग भी होता है। रिपोर्ट के मुताबिक दोनों देशों के बीच में लॉजिस्टिक शेयरिंग एग्रीमेंट भी है, जिसके तहत दोनों देश एक दूसरे के बेसिस का भी इस्तेमाल कर सकता है। ऐसे में दोस्तों सबमरीनों के डेवलपमेंट में जापान के द्वारा भारत को मदद करने का सिंपल मतलब यह है कि इंडियन नेवी के अंडर वाटर कैपेबिलिटी बढ़ेगा। दूसरी तरफ अगर फाइटर एयरक्राफ्टों के मामले में जापान भारत के साथ मदद का हाथ आगे बढ़ाना चाहता है तो इससे इंडियन एयरफोर्स के ताकत भी बढ़ेगा। सिंपली दोस्तों इससे अगर चाइना किसी एक तरफ अपना फोकस को केंद्रित करके आगे बढ़ना चाहता है तो वहां पे चाइना को मदद नहीं मिलेगा, बल्कि चाइना को इससे दोनों तरफ से ही घेरा जा सकता है और चाइना के जो खतरनाक मंसूबा है, खास करके अपने पड़ोसी देशों के जमीनों को हड़पने का मंसूबा, उसे आसानी से ध्वस्त किया जा सकता है। हालांकि इससे पहले भी खबर आया था कि जापान अपने महत्वपूर्ण हथियार और टेक्नोलॉजी को अपने जैसे समान विचारधारा रखने वाले देशों के साथ शेयर करना चाहता है और बेचना भी चाहता है। और उस दरमियान भी बताया गया था कि जापान का ये एक तरीके का चाइना को काउंटर करने का टैक्टिस है और जापान इस तरीके के टैक्टिस से समान विचारधारा वाले देश को मजबूत करना चाहता है, जिससे कि चाइना के खिलाफ एक मजबूत और ताकतवर गठबंधन बने। और दोस्तों माना जा रहा है कि जापान के इसी रणनीति को ही आगे बढ़ाने के लिए जापान के द्वारा भारत के साथ इस तरीके के कोऑपरेशन का इरादा जताया गया है, ताकि भारत भी मजबूत हो सके और चाइना के खिलाफ एक मजबूत गठबंधन बन सके। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।